गजल का हुआ कमबैक देने के लिए इबादत का साथ खोलेगी परिवार वालों के सामने मन्नत का ही घिनौना सच। सीरियल rab se hai dua की आने वाली कहानी में दोस्तों आने वाला है जबरदस्त ट्विस्ट, क्योंकि इबादत ने कर दिया है उसे ऐसे रिश्ते से आजाद जिस इस रिश्ते में उसे रहना ही नहीं था। दरअसल इबादत ने फैसला कर लिया है कि वो शिबान के साथ नहीं रहेगी। कोर्ट रूम में लग रहे इल्जामों को सुनने के बाद इबादत यही कहती है सबके सामने कि वो शिबान के साथ अब नहीं रह सकती और खुद को इस रिश्ते से आजाद कर देती है। तो वही हम आपको बता दें कि अब इबादत जो है वो निकल चुकी है एक नए सफर की ओर, लेकिन अब होने वाली है फिर से गजल की एंट्री। जी हाँ, गजल आने वाली है फिर से इबादत की जिंदगी में, क्योंकि भाई इबादत की माँ तो गजल ही है और ये सच सबके सामने आने वाला है, ये बात तो आप जानते हैं। लेकिन मन्नत ये सच जानती थी कि इबादत उसकी बहन नहीं है और इसीलिए मन्नत जानबूझकर ये सब कुछ अब तक करती हुई आई थी। लेकिन अब इबादत का साथ देने के लिए गजल लौटकर आ चुकी है। गजल के आने से सभी के होश उड़ने वाले हैं, क्योंकि अब गजल इबादत को उसका हक दिलवाने वाली है। लेकिन इबादत कहने वाली गजल से कि उसे कुछ भी नहीं चाहिए, वो नहीं चाहती है कि शिबान उसकी जिंदगी में वापस आए। जिसके बाद गजल सबक सिखाने वाली है शिबान को और उसकी आंखें खोलने वाली, उसे बताने वाली है कि मन्नत ने उसके और इबादत के रिश्ते को कितना बर्बाद किया है और क्या कुछ किया है जिससे तुम आज तक नजरअंदाज करते हुए आए हो, लेकिन आज इबादत का जो हाल है उसके जिम्मेदार तुम हो। जी हाँ, ये सुनते ही शिबान गुस्सा करेगा, लेकिन कुछ ऐसा सबूत लेकर आने वाली है गजल जो देखने के बाद अब पता चलेगा शिबान को कि मन्नत ने क्या कुछ किया है और इसीलिए अब इबादत कहने वाली गजल से कि उसे और कुछ नहीं चाहिए, बस वो हमेशा के लिए शिबान की जिंदगी से दूर जाना चाहती है। जिसके बाद गजल कहने वाली है कि ठीक है, मैं तुम्हारा साथ देती हूँ। जी हाँ, हमेशा के लिए गजल अपने साथ लेकर जाने वाली इबादत को जो देखकर शिवान के पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। अब देखना होने वाला है मजेदार कि क्या शिवान की रोकने पर रुकेगी इबादत या फिर चली जाएगी गजल के साथ हमेशा के लिए। फिलहाल दोस्तों हमें कमेंट में शेयर करें कि आप चाहते हैं कि इस समय गजल की बहुत जरूरत है इबादत की और गजल को आना चाहिए इबादत की लाइफ में, तो हमें कमेंट्स की शेयर करें। ऐसे ही टीवी के लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।